college में हो, मस्ती कर रहे हो या Social Media पर यह चेक कर रहे हो कि रोहन ने आज क्या किया, सिमरन किसके साथ थी, सैंडी का झगड़ा किससे हुआ और ना जाने क्या क्या। भाई आप लोग ये सब कर रहे हो, लेकिन वहीं एक तरफ कई स्टूडेंट Social Media की हेल्प से हजारों कमा रहे हैं, तो कई college में ही अपना छोटा मोटा बिजनेस शुरू करके महीनों में लाखों का बिजनेस कर रहे हैं। तो यार आप क्यों पीछे हो? यही तो उम्र है अपने पैशन को ढूंढने की, अपने स्किल को फाइंड करके उसे इंप्रूव करने की। लेकिन अब आप पूछोगे कैसे, ऐसा क्या है जिससे हम भी अपने college के साथ साथ अर्निंग कर सकते हैं? तो दोस्तों इसके लिए मैं हूं ना। इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगा ऐसे 10 Business ideas जिन पर काम करके आप आराम से एक अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हो। चौथा मेरा फेवरेट है जिससे मैंने लाखों कमाए हैं। तो चलो अपना काउंटडाउन स्टार्ट करते हैं। नंबर 10, इवेंट मैनेजमेंट। शादी हो, बर्थडे पार्टी हो या किसी पार्टी या कोई प्रोफेशनल मीटिंग हो, लोग आजकल सभी छोटे बड़े ओकेजन्स के लिए एक इवेंट मैनेजर की हेल्प लेते हैं। ऐसे में होता यह है कि उस पूरे इवेंट की साज सजावट से लेकर खाने पीने और बाकी चीजों की जिम्मेदारी इवेंट मैनेजमेंट टीम की होती है। इससे ऑर्गेनाइजर का काफी टाइम बचता है क्योंकि उसे सभी पार्टिकुलर काम के लिए अलग-अलग लोगों को हायर नहीं करना पड़ता। इवेंट मैनेजमेंट इंडस्ट्री काफी बूम पर है, लेकिन इसको एक टीम के साथ ही किया जा सकता है। आप गूगल पे सर्च करो event management companies near me और इन सभी कंपनीज को कांटेक्ट करके इनके साथ जुड़ जाओ। कुछ महीने काम को अच्छे से सीख लो और फिर अपने 3-4 दोस्तों के साथ मिलके आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। Number 9, tutoring. लोगों को लगता है कि ट्यूटरिंग में कोई खास पैसा नहीं है। मैं आपका ये भ्रम एक मिनट में तोड़ देता हूं एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से। इलाहाबाद का एक लड़का जिसने कुछ साल पहले यूट्यूब पर स्टूडेंट्स को फिजिक्स पढ़ाना शुरू किया और धीरे-धीरे अपनी मेहनत से इतना फेमस हो गया कि हाल ही में उसके स्टार्टअप को करीब 800 करोड़ की फंडिंग मिली है। ऐसा करते ही उनका स्टार्टअप आज देश का 101वां यूनिकॉर्न स्टार्टअप बन चुका है। मैं बात कर रहा हूं फिजिक्स वाला स्टार्टअप की, जिसके फाउंडर हैं अखिल पांडे। और बस अखिल पांडे ही नहीं, अमन धतरवाल और हिमांशी सिंह जैसे ट्यूटर्स का एग्जाम्पल भी आपके सामने है। अब इससे एक चीज तो साबित हो गई कि ट्यूटरिंग में भी पैसा है और फेम भी है, लेकिन दोस्तों इसमें मेहनत भी कमाल की लगती है। उस लड़कों को 6 से 7 साल लगे, हो सकता है कि आपको 10 साल लगे, हो सकता है कि आपको 2 साल भी लगे, लेकिन आप ट्यूटरिंग बिजनेस को करके काफी अच्छी अर्निंग कर सकते हो। आप बच्चों को ऑफलाइन ऑनलाइन कैसे भी पढ़ा सकते हो, पर अगर जल्दी ग्रो करना है तो अपने ऑफलाइन क्लासेस की रिकॉर्डिंग आपको यूट्यूब पे भी शेयर करते रहना है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किसी एक एग्जाम या जॉब को फोकस करके स्टार्ट करो। जैसे हिमांशी सिंह सिर्फ टीचिंग एग्जाम्स और टीचर ट्रेनिंग पे वीडियोस बनाती हैं। कुछ ट्यूटर्स बस डिफेंस एग्जाम पे फोकस करते हैं तो कुछ बस लॉ एग्जाम के।
एक बार आपने अपना नाम बना लिया, फिर बड़े बड़े एजुकेशन टेक स्टार्टअप जैसे बायजूस और अनअकैडमी भी आपकी कोचिंग बिजनेस को बाय करने के लिए अच्छा खासा रुपया देने के लिए रेडी रहते हैं। Number eight, freelancing. फ्रीलांसिंग के बारे में तो सभी ने सुना है, लेकिन ये बहुत ही कम लोगों को पता है कि हाल ही में एक रिपोर्ट ने यह क्लेम किया था कि पिछले कुछ सालों से फ्रीलांसर्स की संख्या बढ़ती जा रही है और उससे भी ज्यादा संख्या बढ़ रही है जिनके लिए ये फ्रीलांसर्स काम करते हैं। ये मार्केट इतना बड़ा है और इतना प्रोडक्टिव है कि इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। अब अगर आपके अंदर कोई स्किल है, मान लो लिखने का, वीडियो एडिटिंग का, ऑडियो एडिटिंग का या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल या पावर पॉइंट का, यानी बात करें तो कोई भी ऑनलाइन स्किल जो आपको आता हो, आप उसको यूज करके अपने क्लाइंट्स के लिए प्रोजेक्ट्स पर काम कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आप मान लो कि आपकी आवाज अच्छी है तो वॉइस ओवर पर काम करके आप यूट्यूब और फाइवर, अपवर्क जैसी वेबसाइट्स पर अपने क्लाइंट्स के लिए काम करके काफी पैसा कमा सकते हो। Number seven, social media manager. दोस्तों ऐसे कई सारे कंपनीज और यूट्यूब चैनल होते हैं जिनके पास इतना वक्त नहीं होता कि वो अपने Social Media हैंडल्स पर पोस्ट करते रहें और उसको कंसिस्टेंट बनाए रखें। इसलिए वो लोगों को, स्पेशली स्टूडेंट्स को हायर करते हैं ताकि वो स्टूडेंट्स अपनी क्रिएटिविटी का यूज करके सभी Social Media प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक, ट्विटर, Instagram पर ऑन टाइम पोस्ट कर सकें। इस कंडीशन में स्टूडेंट्स को पर पोस्ट से लेकर वीकली पोस्ट और मंथली पोस्ट तक के प्रोजेक्ट्स और उनका पेमेंट मिलता है। आजकल ये बिजनेस बहुत तेजी से ग्रो हो रहा है दोस्तों। क्रिएटर्स ऐसे स्टूडेंट्स की तलाश में रहते हैं जिनके पास चीजों को जल्दी समझने और उनको इंप्लीमेंट करने का हुनर होता है। इसलिए अगर आप कुछ बेसिक चीजों पर ध्यान दो और उन पर काम करो तो आप भी उन स्टूडेंट्स में से एक हो सकते हो। Number six, virtual assistant. Virtual assistant यानी कि वो पर्सन जो किसी दूसरे पर्सन की मीटिंग्स, कॉल्स और शेड्यूल को मेंटेन करता है। एक वर्चुअल असिस्टेंट अपने बॉस को यह बताता रहता है कि उसे किस दिन कौन सा काम करना है और किससे मिलना है। क्रिएटर्स इतने बिजी हो गए हैं कि वो ठीक से अपने टाइम को मैनेज नहीं कर पाते, इसलिए वो एक ऑनलाइन पर्सनल असिस्टेंट की हेल्प लेते हैं जो उनको टाइम टू टाइम पिंग करके शेड्यूल को चेन वाइज कंप्लीट कराते रहते हैं ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट कॉल या जूम मीटिंग मिस ना हो जाए। वेस्टर्न कंट्रीज में ये बिजनेस काफी फल फूल रहा है। वहां स्टूडेंट्स इस काम को ग्रुप में भी मैनेज करते हैं ताकि कॉलेज स्टडी पर भी फोकस बना रहे और ये बिजनेस भी चलता रहे। इस काम के लिए आप फाइबर और अपवर्क जैसी वेबसाइट पर वर्चुअल असिस्टेंट क्लाइंट्स ढूंढ सकते हो। Number five, website design agency. आज के टाइम में हर छोटे से बड़े बिजनेस को अपना ऑनलाइन प्रेजेंस चाहिए, फिर चाहे वो कोई रेस्टोरेंट हो या कोई योगा ट्रेनर या कोई सैलून। अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विस की लिस्टिंग, रेट्स, टाइमिंग्स और एड्रेस डिटेल्स कभी भी कहीं से भी उनके कस्टमर्स देख सकें, इसके लिए वो अपनी वेबसाइट बनवाते हैं। ये बिजनेस आप अपने लोकल सिटी में भी शुरू कर सकते हैं और फाइबर या अपवर्क जैसी ऑनलाइन साइट्स पे भी।
इसे आप अकेले शुरू कर सकते हो, पर तीन चार दोस्तों की टीम बनाकर इसे अच्छे से किया जा सकता है। काम आप आपस में डिवाइड कर लेना, जैसे एक काम होगा क्लाइंट्स ढूंढना और उनसे बात करना, एक काम होगा वेबसाइट रेडी करना और एक काम होगा आफ्टर सेल्स सपोर्ट प्रोवाइड करना। अब अगर आप इंग्लिश में अच्छे से कम्युनिकेट कर सकते हो तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप बाहर के क्लाइंट्स पे ज्यादा फोकस करो। टॉप टायर कंट्रीज जैसे यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यहां आपको ऐसे क्लाइंट्स मिल जाते हैं जो एक वेबसाइट बनवाने के लिए चालीस से पचास हजार आसानी से दे देते हैं। Number four, digital marketing agency. Website design agency वाला बिजनेस मॉडल आप इस बिजनेस में भी लगा सकते हो। अब अगर कोई स्मॉल बिजनेस अपना वेबसाइट बनवा रहा है तो जाहिर सी बात है कि उसे अपने सेल्स को बढ़ाने के लिए भी कोई चाहिए। यहाँ काम आते हैं digital marketers. As a digital marketer आपका काम होगा उनके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की गूगल और फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन मार्केटिंग करना। अब डिजिटल मार्केटिंग ही अपने आप में एक बहुत बड़ा फील्ड है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किसी एक माइक्रो नीचे में अपना ब्रांड एस्टैब्लिश करो, किसी एक प्लेटफॉर्म के एक्सपर्ट बनो, जैसे आप क्वेरा एड्स एक्सपर्ट बन सकते हो या अमेजॉन एड्स एक्सपर्ट बन सकते हो या फिर आप बस लीड जनरेशन एक्सपर्ट बन सकते हो। वेबसाइट डिजाइन एजेंसी हो या डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, इन दोनों ही फील्ड में कंपटीशन बहुत है। आपको कोई एक स्पेसिफिक नीचे पकड़ के उस पर फोकस करना चाहिए, ना कि हर तरह के प्रोजेक्ट्स में खुद को एक्सपर्ट बताने लगो। इन Business ideas पे आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके बताना। Number three, merchandised business. दोस्तों, हम बात कर रहे हैं college students की, तो आप अपने बिजनेस की स्टार्टिंग अपने कॉलेज से ही शुरू कर सकते हैं। कॉलेज के एनुअल फंक्शन या न्यू ईयर पार्टी से लेकर अलग-अलग ओकेजन्स पर आप कॉलेज के थीम को शो करते हुए T shirt, carry bags, diary, stationery, overall वो सारी चीजें जो स्टूडेंट्स यूज करते हैं उनको बेच सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि जब कॉलेज में न्यू ईयर पार्टी हो तो ऐसे में न्यू ईयर के टेक्स्ट या इमेज के साथ थोड़ा एडिटिंग करके टी शर्ट प्रिंट बनाओ और उस टी शर्ट में कॉलेज के फोटो या वाटरमार्क समथिंग ऐड कर दो। इससे स्टूडेंट्स कनेक्ट कर पाएंगे और वो उन चीजों का इस्तेमाल अपने कॉलेज से बाहर भी कर पाएंगे। जैसे कॉलेज के नाम का पेन किसी वेबसाइट से कस्टमाइज करके मंगा लो और स्टूडेंट्स को ऑफर करो। ये काम आप कोचिंग इंस्टीट्यूट या योगा टीचर, जिम के लिए भी कर सकते हो। अपने कॉलेज के अलावा ये काम आप और कॉलेज के लिए भी कर सकते हो। चाहो तो इस काम को Social Media की हेल्प से ऑनलाइन भी कर सकते हो। हाँ, कस्टमाइज करने के लिए आप विस्टा प्रिंट जैसी वेबसाइट्स की हेल्प ले सकते हो। इस बिजनेस को प्रिंट ऑन डिमांड बिजनेस भी कहते हैं। Number two, sell photos online. अब आप अगर सेल्फी लवर हो, पूरे दिन अपने फोटो ही खींचते रहते हो, तो जरा ये सुनो, क्या होगा अगर आप अपनी इस हॉबी को अपना प्रोफेशन बना लो? या मान लो कि आपको पहले से ही फोटो खींचने या वीडियो बनाने का शौक हो और आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर बनना भी चाहते हो, तो देर किस बात की, उठा लो अपना फोन या डीएसएलआर और लग जाओ काम पर। आप अपने इन पिक्चर्स और वीडियोस को एनवाटो, शटरस्टॉक, थीम फॉरेस्ट जैसी बहुत सारी स्टॉक फुटेज वेबसाइट पर सेल कर सकते हो और एक अच्छी अर्निंग कर सकते हो।
Number one, influencer marketing business. YouTube हो या Instagram, दोनों ही प्लेटफॉर्म पर हजारों क्रिएटर्स हैं जो अपने कंटेंट से लोगों को एंटरटेन, एडुकेट और इंस्पायर करते हैं। और इन प्लेटफॉर्म्स पर हर दिन नए नए कंटेंट क्रिएटर्स और बढ़ते ही जा रहे हैं। आखिर कौन नहीं चाहता फेम और मनी? अब आप बोलोगे पर यार मुझे कंटेंट क्रिएटर नहीं बनना, मेरे पास कोई ऐसी स्किल भी नहीं है जिससे कि लोगों को एंटरटेन कर सकूं या कुछ सिखा सकूं। तो भाइयों और उनकी बहनों, पहले पूरा बिजनेस आइडिया सुन लो। आपको क्रिएटर्स और स्टार्टअप के बीच मिडिल मैन बनना है। स्टार्टअप्स को अपना प्रमोशन करवाने के लिए क्रिएटर्स चाहिए, पर वो ऐसे हजारों क्रिएटर्स को कॉन्टैक्ट नहीं करते, वो सीधा इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग एजेंसी से डील करते हैं और आपका काम होगा इन पेड प्रमोशंस को मैनेज करना, स्टार्टअप से प्रमोशंस का काम लेना, क्रिएटर्स से उनके चैनल और आईडी पे पोस्ट करवाना और बीच में अपनी फी ऐड कर देना। एग्जाम्पल के लिए आपने क्रिएटर को दस हजार पर फाइनलाइज किया और आप स्टार्टअप को कोट करोगे बारह हजार या फिर चौदह हजार, तो इसमें से दो से चार हजार का प्रॉफिट आपका होगा। इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का बिजनेस आज के टाइम में बहुत ही तेजी से ग्रो कर रहा है। इस बिजनेस आइडिया पे डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो नीचे कॉमेंट करके बताना। तो ये थे दस ऐसे बिजनेस आइडियाज जो कोई भी कॉलेज स्टूडेंट स्टार्ट कर सकता है। वीडियो खत्म होने से पहले आपसे कुछ जरूरी बात करना चाहता हूं। ये उन स्टूडेंट्स के लिए भी है जो खुद को दूसरों से पीछे और लो स्किल फील करते हैं। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन बेहद शाई होने की वजह से कभी खुद को आगे नहीं ला पाते। दोस्तों एक बात समझ लो, आप अभी जिस चीज को करने के बारे में सोचकर घबरा रहे हो उससे आखिर होगा क्या? ज्यादा से ज्यादा आप उसमें फेल हो जाओगे, पर उसके साथ ही आपको मिलेगा बहुत सारा एक्सपीरियंस जो हेल्प करेगा आपको अपनी स्टूडेंट लाइफ से ही ग्रो करने में, बड़ा सोचने में, विजन क्लियर करने में और सेल्फ इंप्रूवमेंट में। इसलिए दुनियादारी के बारे में मत सोचो। स्टीव जॉब्स ने अगर अपने दोस्त के गैरेज के बारे में सोचा होता तो शायद आज एप्पल नहीं होता। एलन मस्क ने अगर फेलियर और लोगों के बारे में सोचा होता तो आज स्पेस एक्स और टेस्ला नहीं होती। ये वीडियो मैंने यूट्यूब के लिए नहीं, आपके लिए बनाया है, जिससे आप इंस्पायर होके कोई खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सको। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और इसी तरह के बिजनेस और मनी मेकिंग आइडियाज के साथ मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.